नमस्कार दोस्तों तो कैसे हैं आप आज मैं आपके लिए लाया कडाई पनीर मसाला एक दम रेस्टरेंड स्टाइल इसको बनाने के हैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स और कुछ सीक्रेट मसाले हैं जो इसके अंदर कहें हैं इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें कितना शानदार कलर इसका आया है तो चलिए दोस्तों करते हैं स्टाट आपका अपना चैनल अभी करें सब्सक्राइब ये सब कुछ मैंने यहां पर ले लिया है आप हमारे साथ बने रहें एंड तक तो आप देखिए दोस्तों इसमें जो सीग्रेट इंग्रिडियन्स है वो है दही और बटर जाएगा इसमें लास्ट में तो चलिए लगाते हैं तड़का सबसे पहले ऑईल और अब डाल दिया है जीरा जीरा डालें बड़ी लाईची छोटी लाईची लॉंग यहां पर डालेंगे और काली मिर्क दो तेज पत्ते लहसुन अदरक वा भी वा क्या बात है इसको अच्छे से हिलाएं हाफ फ्राई होने दें और आप डालें प्याज प्याज डालते इसको अच्छे से थोड़ा सा हिलाना है अब हरी मिर्क दोस्तों इसमें जाएगी जो मैंने काटके रखी हुई है वा भी वा जपर दस्त रेसिपी बनके हो रही है बिलकुल तयार अब दोस्तों यह है सीक्रे इंग्रीडियंस इसको बोलते हैं बेसन वा भी वा बेसन को अच्छे से पकाना है इसको कच्छा मत रखें इसकी समयल बिलकुल नहीं चाहिए अब इसमें डालेंगे दही दही डालना है यहाँ पर बिलकुल सही अब इसको चलाते रहें चलाते रहें जब तक ऐसा नहीं हो जाता जब ऐसा हो जाएगा ना तभी मज़ह तुस्तों। और मशाब बनाया उसको यहां पर डालेंगे वा भई वा आव गए मसाले सबसे पहले धनिया उसके बाद जाएगी हल्दी हल्दी के बाद दोस्तों यहां पर जाएगा किचन किंग मसाला इसके बाद जाएगा मिर्च लाल मिर्च पॉडर इसके बाद यहां पर जाएगा शाही पनीर मसा इसके अलावा दोस्तों इसमें और हमें कुछ नहीं डालना है थोड़ा बहुत जो भी जाएगा वह मैं वीडियो में आपको बताता रहूंगा बने रहें वीडियो के साथ इसको बनाएं भुना हुआ मसाला अच्छे से भुनें इसके बार डालेंगे पनीर पनीर दोस्तों मै मिनट इसे एसे Hence ही भूने वा भई वा देखिए कितना वड़ या से बना हैं आँई वा इसमें डालेंगे पानी जी हां दोस्तों पानी इसमें डालें आप इसको थोड़ा सा ही डालें अच्छे से नहीं बताने वाला तो चीमी आप इसमें डालिए आप इसको अच्छे से हिलाएं तक्कन रख देंगे पांच मिनट के लिए मीडियम टू लो आंच पर और पांच मिनट के बाद वाँ भाई वाई इसने सारा छोड़ दिया है इसको निकालते हैं सर्विंग बाउल में यह छो सबसे पहले यहां पे डाल दिया मकषन मकषन को तोड़ा सब पिघलने देंगे और इसमें डालेंगे हरी मिर्च और इसमें डालेंगे लास्ट में देगी मिर्च जी हां दोस्तों तोड़ा सा देगी मिर्च में डालें और देगी मिर्च को जला ना दें इसका कलर आना चाह कडाई पनीद मसाला एक दम रेस्टरेंडर स्टाइब ऐसी ही भैतरीन रेस्पी के लिए जुड़े रहें यू एसी कुकिंग किंग के साथ यू एसी कुकिंग किंग मतलब डिलिसेज रेसिपी जै हिंद चैनल को सब्सक्राइब कर दें